हालेल्लूया इस ब्रदर का नाम अमरित पाल है और जे सोईयां गाओ के रहने वाले हैं हम इनकी टेस्टामनी इनके मौच से सुनेगे कि आजय हैं हालेलूया सब्दों मेरे विडेन और ने खोळावन कोदा ने बहुत सारे कमान कीता और लासी कुछ दिन पहला मेरे जीवन ने पर मेशन ने हम बना जैयु और ऑधन रेलेक्वन लोस्ते पर मेस्वन ने पहला मिरे जीवन कित था और और भल various entire करने शेर करना चोनना कि को समय पहला मैंक समय जिवें थे भी आज जो प्रभुदे दासा तो इस मृस्टी जो टीचिंग आसा नू पोजिटिविटी ते उपर सिखाया जान दावा और बाइबल वचल भी जिवें संदास दाना कि जेडियां भी गलांदासी पैखाने वही पैखाने वही जिदकल फून लेना सी ओर ब्रदर तरंता रंधा और उनू क्या कि चलो मतलोग रेट सा डाता है हो गया कोई फजान वेरें पेया अनु ठीटे होगियार मेरे ना मेरा को दोस्सी गा तरही उनू क्या कि चल आसी फून थीका थीका लेने एग सी शीवें दिरक तो मैं अपने दोस्तों किया कि चलो फूनते थे बेशा को पैसे नहीं काट करनू मननन देया लेकिन जड़ा बंदा एटी दूरो चल के आजेगा ते असी जुदो आएगा उदो नू कवांगे कि थोड़े पोदे कटाला पकी गाला की कटाई लेगा और उसमें परशाशन दे को जो पातानी कुष्कार ना करके 144 जड़ी तारान दियो लगाई गई सी किसे भी सुनसान जगाते मतलों लोकानू खड़नी जी दिता जांदा और जिस जगाते मेरा दोस्त दो में जाने ओधी वेट करन लाग पे नेर दे कंडे ते बिलकुल भी ओते आसपास कोई भी नही कि चाले आंकरांगे रस्तेज किनने नाके लग गया थे उन्हों अपा कहता हैंगे कि यार सानू नाके दे डाक लिया सीगा पुल्स वाल या थे कोच पैसे सानून ना देने पागे और साड़ी को एह हुई रह गया और ऐस तरह जो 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 चिए या तो अधे जस्ट एक दो को मिननन दे बाद ही पीसी आ रहा है ना मोरसाल कोम के साड़े पिशे तकेंदे एथी की गरंडे जो तो कदी भी पुलिस केस यां को यह होजी चीज हो ही निता सी काफी यस तरह कबरा आगे तो ने कोई भी साड़ी नी सुनी केंदा चलो थाने तो सानू थे लागे तो उस स हमें प्रभूदे वेच सी लेकिन कुछ अमें ज़्यादा चीजा नहीं सी जान दे और जदो उसी हो थे पहुंचे हो ना रहा है कि नहीं है तो कहन दा कि नहीं तुसी है थे मतलब जड़ा बंदा ता डिको ऑन लगावा तुसी तको स्मैक लेनी यू नहीं पैसे यह नू द कर दिता और बाद वेचे असी दोना ने मिलके परमेश्य अगे सिगालनू रख्या ते कहना कि जड़ा बंदा ता डिको लगा और नू फटाफट बलाओ अस यह नू फून कीता हो कैंदा प्रभा मेरे मुरसाहिल कागज निया कि मैं आ गया देना मिनू भी बठा लेना तो को अपना मसला पर इन बेड फेर असी परमेश्य गे प्रेयर किती और अधे बादा ओधा फून आया कि चलो असी आ जाने या ओ ब्रदर ओथे आया और ने दस्या में आ फून सेल करना है ना लेना वा ओथे साड़ा चलो सोदो आ गया सी फून लेते लिया लेकिन जेडे पै आपने देना मिनु पर आ गया और फिर एक वाक्या और वा सुनो सुनो एक चीज़ रुको अभी मैं थोड़ा इसे अस्पेन करता हूं सुनो जे अभी जो जे गवाही बता रही है फून की कि हमने ओएलेस पर फून देखा और मैं और मेरा दोस्त लेने के लिए गया पर रास्ते में सेम जैसे हनन्या और सफीरा ने किया हां मन में सोचा कि इस Bumi को बेचेंगे और किसके काम के लिए देदेंगे पर आस्ते में क्या कर लिया मन खराब कर लिया नहीं पैसे जादा हैं ऐसा करते हैं दुनों पति पतनी ने क्या किया आधे दे देते हैं आधे अपने पांस रखते हैं तो क्या हुआ आपको पता ना बाइबल में क्या लेका ऐसा करने से उनकी उपर कितना बड़ा हलात आया हाँ पता है ना जिन लोगों ने इस वचन को सुनाए ना उनका ज्यादा रहा न थोड़ा क्योंकि मन बनाया के पहले हम अपनी भूमी बेचेंगे और सारी कि सारी किसे दे देंगे किस और आदे क्या रखती और जब वो प्रसेज़के बंधी उसके पास गये तो उन्हेंने कहा जब तक बुमी तुम्हारी थी तुम्हें किसी ने कहा ऐसा करने के लिए तो वो शबद घ्राणरी की वा रुध के प्रान निकले पिर उसकी पतनी ने सुना उसने भी सुना के मेरे पती की ऐसे होगी उसके और दोनों की होगी क्या डेथ हो नेक्टिविटी सोच ऐसी इसने भी अपने मन में अपने दोस्त को कहा कि हम ऐसा करते हैं कि हम उसे जूट बोलेंगे क्या बोलेंगे क्योंकि नेक्टिविटी कब कम करती है हम जूट बोलेंगे कि हमें पुल्स ने पकड़ लिया हमने उन्हें 500 रुप दे दिया इसलिए हमारे पास इतनी पैसे हैं आप इतनी रखो और जैसे ऐसे सोचा उसी समय PCR का मोट सेंकल आ गया और उने नहीं कहा कि तुम गलत चकर में यहां पर खड़े हो जो सोचा वो ही हुआ और वहां से फिर पैसे देकर शूटे यह देखो नेक्टिविटी गलत अंगिकार गलत सोचना कितना गलत है समर्य हो मैं अब कल मेरे मेरे मेसिस को थोड़ा सा से पेट में कुछ खाने से कुछ ऐसे हो गया जादा ने कुछ थोड़ा सा तो हम सुभे साथ दोनों मॉर्निंग वाक के लिए जाते हैं एवरी डे तो एक अंटी जी मुझे पूछ रही थी आज इनकानाम ले करके वो क्यों यह थोड़ा मने आ जा कुछ नहीं थङ कि वोग्त कि यह यह सोच वोगी वैसा ही काम होगा था इसलिए बताओं अभी आगे बताओं क्या कहना चाहते हैं तो मतलब फिर उस्तों बादा एक वाक्या होड़ शोड़ा है मैं ड्रैवरी गार्दा सी ट्राला चलोंदा सी और सारे नू पता सा डेपन जाब देवेच इक मतलब ऐस्तरा सोच वा कि अगर बिली रस्ता काटी ये देता डेनल कोशी भी बुराएगा और जोड़ों ही असी गड़ी पार के आना थे बाई चांस को ये होजे चांस हो जान थे बास बिली ने रस्ता कट्यानी मांच सोच आई तो दो-चार किलोमेटर अगे जाके टायर पेंचर ओर लोड़ गड़ी ने पंजाट अन तो मंदल अस्तरों हैंदा और उस्तों बादा जो असी प्रभू दे वेच बहु जादा वाद गे और इना सारियां गड़ानु साइडते कीता बाद वी अस्तरा थे चांस होई लेकिन फिर उत्तों बादा कोश भी नहीं उंदा रहा औ और होन जो मदल बीते दीनी मेरे जीवन ची खोदा ने काम कीता अगला इसली ता अंदस्तियां कि कुछ लोग काने मांच मिन्नों बारों बड़े सारे पैनपरा कहा देंदे बास अस्तरा हैं केंदे रहें रहें जाएं तो फार्क देनाल कोशी जानदा हो जानिया और एवी दो चीजा इनिया प्रूफ आइडी हून वाली गवाई या मैं इते अमरी सार बास दे बास दे वेच बतोर ड्रेवर दी जोब कार दावां और बीते दीनी सादे मतलब बससां दे वेच काफी ड्रेवर ने नाल कुशार से होगे बससां दे एक्सिडेंट होगे और बढ़ि प्रांक दे वेच ट्रांसफर कार दे या और ओदा शानो ने हरजा ना भी रख्या कर कोई भी नुक्सान हों दा थे टैन परसेंट जिनना भी टोडल खर्चान दा ओधा अज़े अगर काच मदल मेरे शीशा टोट जे और पैसे थोड़े वाद दोन दे या और जोड़ो ने अज़े नुक्सान है और मेरे मांच असरा ही सोचा चलन लाग भी या कि होने ना थी सैलरी पैनिया ना थी पैसे कटे जाने या पूरा मेना मेनत की ती या और सेम चीज मेरे जिंदकेश मैं अपने आप ते मतले सीनू लाया के बैठ गया कि होना 10-12 तरीक नेड़े या कि हो हुदा मेरे लिए असरा था नहीं या और बास इस चीज़े वेच लगातार कॉंटीनू जे में पॉस्टिव असी सेख ने और बनिया रहा है और एक शोटा जाहला आताया लेकिन खुदा आगे जिनिया गल्लाणू रख्या सच मुछ परमेशु ने करके दखाया मैं वेर के गड़ी अपनी पार्किंग कीती और इस दिन बारिश इननी ज्यादा सी और में मलब बास इंदर एक तरह ना शीशिया थे शनूर जी तुंदला पांच आ गया सी गया और जीवे में बास खड़ी कीती एक डेड़ मिंट खड़ी रही और एक मेरी मिस्टेक सी गल्ती सी कि मै मिस्टेक खड़ी किखिया आन्या तरह दोने इक काहण कुछ बास खड़ी और अडेडम Sóada रा जेद ऐख़ी और भास भास प्रिजी की उ्टेक लिवारी मेरी मत खड़ी के बास खड़ी कीती की मेरी गड़ी अल informations अ भीड़ आ इंद्तेशिया ऑर बासे रही और मेरी मेरी मे जान दिया और उदो पदा लगा जो जाके वेचवाजगी और वजन तो बारा नुकसान थे बड़ा वड़ा हो सागदा ही शीशा टोड सागदा ही जिदी कीमत में भी कोई रुजन से कि नहीं ओब बंदे बास भयाखिती मेरी गड़ी आपे लेकन लेकन जोड़ा हो जो मैं उन्हान पुछादा लगा जोड़ा हो घाए लेकन बैठे ही आपने या आपने एक उपड़ा जो तेरी बास वज़ागी इनना जादा हो गया आवाज इनन जादा है तो सोस् इननी मतलों काफी दूरी थे बंद्यादी दुकान सी जिनना नू पता लगा लेकिन पर मेश्वल ने ओस सिस्टम दे वेच मिनू बिलकुल बचा के रख्या कोई अधा काचनी टुटा हलका के जिनना के नुकसान है और जुद मैं डीपू गया नू रियालिटी दसी कि करो देखो सुनो देखो एक चीज आपको इस गवाही से आपको एक पॉइंट मिलेगा कि नेक्टिविटी कलत सोचने से शातान कितनी जल्दी हमारे जीवन में काम करता है क्या करता है नेक्टिविटी से क्योंकि यह तो परमिशन का धन्यवाद है कि अगर वो शिशा तूट जाता जितनी छोर से ओस की बास दूसरी बस से लगई अगर वो शिशा तूटता तो उसकी कीमत 7-80000 है जिसका खर्चा धर्यावर को 8000 विया अगर इसकी बाराहँ हजार आठ हजार इसका कट गया तो चान हजार से क्या करेगा इंसान तो अपना मन और करों के परमेशे से होता है किनी ओटा अगर ऐसा किसीके साथ हो तो उसका मन और भी ख्राब होता है हां किया वैद्षाण के पहार जाकर ने नुकसान ही हो रहा है अगर्य थ्यान करों के नुकसान कैसे होता है negative प्रभला इसलिए हुआ इसके साथ क्योंकि ये परमेश्य को प्रेम करता उसकी सेवा करता है उसकी हर आख्या को मानता है और उसी आख्याओं को मानने का सिला जैसे हिचकिया राजाओं को मिला इसको भी मिला नहीं तो वहां पर नुक्सान हो जाना था ठीक है तो इसलिए इस गवाही से पता चलता है कि कभी भी अपने लाइप में अपने जीवन में नेक्टीव ने सोचना क्या ने सोचना किसी भी चीज़ के लिए नेक्टीव ने सोचना ग समझागी सबको तारिफ करो इस गवाही के लिए इसमें आपके पॉजिटिव विशांस एक पॉजिविटी में रहने की इस गवाही के साथ आपको एक शिक्षा भी आमें हालेलुईया